जी, इस लेक्चर के अंदर आपको statistics में कंपैरिजन की जिस्ट मिलने वाली है और रिलेशनशिप की जिस्ट मिलने वाली है कि किस तरीके से ये दो जो मेजर पार्ट हैं statistics के, ख़ास तौर पे जब आप एक्सप्लोर कर रहे होते हैं डेटा को या ईडीए एनालिसिस कर रहे होते हैं तो वहाँ पे कौन सा टेस्ट कब चूज़ करना है, इसमें मैं आपको वो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। और फिर हम देखेंगे parametric versus non parametric test कौन कौन से होते हैं, और हम ये भी देखेंगे कि टेस्ट के नाम कौन कौन से हैं। एट द एंड आपको एक शॉर्ट गाइड भी मिलेगी जिसके अंदर आप सारे के सारे टेस्ट को खुद से लागू करके देख सकेंगे। तो मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ, ये स्क्रीन आपके सामने आ रही होगी। इस स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि choosing a right statistical method या चूजिंग अ statistical method हम किस तरीके से देखते हैं। और इस एक जो पॉइंट है, हम इसमें क्या-क्या चीज़ें देखने वाले हैं कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है हमारे, किस चीज़ के, राइट statistical method को चूज़ करने के। और मेन ऑब्जेक्टिव के साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि राइट statistical method को चूज़ नहीं करने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ें देखनी, dos and dos and don't कौन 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 से हैं, reliable results versus non reliable results क्या होते हैं, making data visualization for statistical analysis and interpret कैसे करना है रिजल्ट्स को। तो ये सारी की सारी चीज़ें हम इस लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। टेस्ट और उनकी टाइप दो किस्म की होती हैं। पहली टाइप होती है पैरामेट्रिक टेस्ट और दूसरी टाइप होती है non parametric test. Parametric test और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट दोनों ही बहुत ज़रूरी टेस्ट होते हैं, ठीक है। मैं अब इस जगह पे आपको parametric versus non parametric test जो है इन दोनों की डेफिनेशन एक समझाता हूँ। पैरामेट्रिक टेस्ट ऐसे होते हैं जो मोर रिलायबल हैं और इनके रिजल्ट्स अच्छे तरीके से आपके पास रिलायबल वे में आते हैं, यानी कि जो रिजल्ट्स आपके पास आएंगे आप उन पे पूरा का यकीन, पूरा पूरा यकीन कर सकते हैं। And then first we have to meet the assumptions. एक सिनेरियो है इसके अंदर के पैरामेट्रिक टेस्ट तब ही लग सकते हैं जब आपके पास अजम्पशन पूरी हो। और ये आपके पास किस तरीके से पैरामेट्रिक टेस्ट आते हैं, अगर आप गौर करें तो आपने बेसिकली अपने डेटा को अरेंज करना होता है और डेटा को अगर अरेंज नहीं भी किया हुआ और आपके पास दो कॉलम मौजूद हैं, वो आप देखेंगे कि दोनों कॉलम का जो रैंक है वो इक्वल नहीं होता। फॉर एग्जांपल अगर आपका एक डेटा छोटा है और दूसरा डेटा बड़ा है, आप उसमें भी कंपैरिजन कर सकते हैं। अगर आपका एक डेटा जो है वो बहुत ही छोटा है, माइन्यूट क्वांटिटी के अंदर है, दूसरा बहुत ही बड़ा है, फिर भी आप कर सकते हैं इसका कंपैरिजन। लेकिन कुछ अजम्पशंस है जो हम आगे देखेंगे, जो शराइत लागू होती हैं वो बाद में देखेंगे और उस पर हम अमल करके फिर आगे चलेंगे। फिर आते हैं non parametric test. Non parametric test less reliable होते हैं और ये रैंक को कैलकुलेट करते हैं और हमें कोई भी अजम्पशन इनकी मीट नहीं करनी होती, यानी कि इनकी शर्त ही कोई नहीं है। ज़ाहिर बात है, आपको भी पता है कि जहाँ पे कोई शर्त ना हो किसी भी चीज़ की, जहाँ पे जिस स्कूल में एग्ज़ाम नहीं होता वहाँ पे लोग पढ़ाई भी नहीं करते, सिंपल सी बात है। तो इसका मतलब है जब आप शराइत को पूरा करते हैं, शराइत को पूरा करने के साथ साथ जब आप चीज़ों को मेंटेन वे में लेके चलते हैं, उसके रिजल्ट्स भी रिलायबल होते हैं। सेम वही चीज़ चीज़ के जो आपके इलाके का अच्छा स्कूल होता है वो सख्ती से तो बच्चों को पढ़ाते हैं, but on the other side आपके बच्चे अच्छे रिजल्ट भी देते हैं।
इन दिस वे अगर नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है, अगर आप होम स्कूलिंग करते हैं या ख़ुद से कोई चीज़ सीख रहे हैं और आप पूरी तवज्जो नहीं देते और अजम्पशन पूरी नहीं कर रहे, अपनी शराइत पूरी नहीं कर रहे कि सुबह को मैंने उठना है, आठ घंटे पढ़ना है, दस घंटे पढ़ना है, तो आप अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगे। सेम वही चीज़ यहाँ पे नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट की, इनकी कोई शर्त नहीं है, सिर्फ डेटा ले आओ, बात ख़त्म। यहाँ पे अब पैरामेट्रिक वर्सेस नॉन पैरामेट्रिक ये दोनों आपको क्लियर हो गए होंगे कि यहाँ पे हमने अजम्पशन पूरी करनी है, नॉन पैरामेट्रिक में कोई अजम्पशन नहीं है। अब पहले तो हम देखते हैं कि अजम्पशन कौन कौन सी होती हैं। सो पहली assumption for parametric test is called normal distribution, या इसको नॉर्मेलिटी का टेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है। हमारे पास दो टेस्ट होते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को चेक करने के लिए। ऑब्वियसली हम डेटा को ड्रॉ करके भी चेक कर सकते हैं लाइक दिस। अगर डेटा इस तरीके से बेल शेप बना रहा है तो हम कह देंगे कि ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, लेकिन अगर बेल नहीं बन रही तो हम इसे कहेंगे कि नॉर्मल नहीं है, कोई और डिस्ट्रीब्यूशन है। So for us we need to check कि हमारे पास टेस्ट कौन-कौन से मौजूद हैं जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन को चेक करने के लिए हम परफॉर्म करते हैं। पहला टेस्ट हमारे पास है शपीरो विल्क टेस्ट। ये नाम लिख लीजिएगा जो हमने लगाया भी था, शपीरो विल्क टेस्ट। ये स्पेसिफिक है और बहुत रिलायबल है हमारे पास ये टेस्ट, यानी कि ये डेटा कॉन्टिन्यूस डेटा के ऊपर या आपका न्यूमेरिक डेटा के ऊपर लगता है और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन चेक करके हमें बताता है कि ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में है या नहीं। फिर आता है कोल्मोग्रोव स्मिरनॉव टेस्ट, और ये कोल्मोग्रोव स्मिरनॉव टेस्ट भी एक आपका नॉर्मेलिटी का टेस्ट है, लेकिन ये आपको जनरल या लेस रिलायबल होता है, तो आप शपीरो विल्क लगा लें, दैट्स इनफ, ठीक है। फिर हम आगे चलते हैं। हमारे पास दूसरी जो होती है शर्त वो होती है कि डेटा शुड बी होमोजेनाइज्ड। पहली थी हमारे पास कि डेटा शुड बी नॉर्मल, दूसरी हमारे पास है कि वो होमोजेनाइज्ड हो डेटा। कैसे homogenized? The variance of the variables in data are equal, यानी कि अगर आपके दो वेरिएबल हैं या तीन वेरिएबल हैं, उनका वेरिएंस इक्वल हो। ये ना हो कि एक टेस्ट बहुत बड़ा है, दूसरे टेस्ट का वेरिएंस बहुत छोटा है, तो आप उनको कंपेयर करने बैठ गए हैं। So for that you have to check the homogeneity. उसके लिए आप लगाते हैं लेविन्स टेस्ट। डेटा होमोजीनियस कब होता है? जब डेटा का सेंटर, सेंटर जो है उससे स्प्रेड जो है हर डेटा का वो सेम हो। यानी कि अगर किसी डेटा का इस तरीके से जो ऊपर से नीचे उसका सेंटर है और उसका स्प्रेड आप कह लें कि पॉइंट टू फोर है, इससे मिलता जुलता है दूसरों का भी स्प्रेड हो। ये ना हो कि डेटा आपका नॉर्मल है सारे का सारा, लेकिन एक की कर्व बहुत ज़्यादा, दूसरे की कर्व बहुत कम है। इसी को होमोजेनाइज टेस्ट जो होता है ये बेसिकली आपका कुर्टोसिस जो है उसको शो करता है कि आपकी कुर्टोसिस कितनी है। कुर्टोसिस जितनी ज़्यादा होगी उतना आपके पास डेटा फैला हुआ होगा और उसका वेरिएंस बड़ा होगा। वेरिएंस जो होता है इक्वल टू स्प्रेड है। आपको अब समझ आ गई है वेरिएंस क्या होता है? ये स्प्रेड होता है जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर देखा है, ठीक है। उसके लिए लगाएंगे हम लेविन्स टेस्ट। पहला हमारे पास हो गया नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरी होगी हमारे पास होमोजेनिटी का टेस्ट। अगर ये दोनों पूरे होते हैं और डेटा नॉर्मल भी है और होमोजेनाइज्ड भी है, फिर हमें तीसरी चीज़ देखनी है कि पर्पस क्या है।
हमारा पर्पस क्या है टेस्ट को लगाने का? पहला पर्पस ये हो सकता है हमारे पास कि हमने या तो कंपेयर करना है दो चीज़ों को या दो से ज़्यादा चीज़ों को, या हमारा दूसरा पर्पस हो सकता है कि रिलेशनशिप चेक करना है या कनेक्शन चेक करना है। और यही हमारे पॉइंट के दो रुख थे। आप चेक करें कि एक्सप्लोरेटरी data analysis के अंदर हमने ऊपर देखा था कि हमारे पास क्या होना चाहिए, कंपैरिजन हमें पता होना चाहिए। नीचे जो उसका रुख था, एक था डेटा का, उसको हमने देखा था कि वो हमारे पास क्या होना चाहिए, रिलेशनशिप। तो हमें तो दोनों ही चेक करने हैं ना, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस वक्त क्या चेक कर रहे हैं। तो अगर आप कंपैरिजन चेक करना चाह रहे हैं तो आपने कंपैरिजन वाले टेस्ट लगाने हैं, रिलेशनशिप देखना चाह रहे हैं तो रिलेशनशिप वाले दिखा लगाने हैं। तो तीन चीज़ें आपको क्लियर होगी। कौन कौन सी तीन चीज़ें? कि आपको पता होना चाहिए कि डेटा आपका नॉर्मल है या नहीं, आपको पता होना चाहिए कि आपके पास होमोजेनाइज डेटा है या नहीं, आपको पता होना चाहिए कि आपका पर्पज़ क्या है डेटा का। ठीक हो गया। जब ये तीन चीज़ें पता चल गई, फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, चीज़ों को कंपेयर कर सकते हैं। कंपेयर से मुराद है मेल वर्सेस फीमेल को कंपेयर कर लें, control group versus treatment group को कंपेयर कर लें, ग्रुपिंग कर लें चेक के इंडिविजुअल्स की बाय कलर उनको कंपेयर कर लें। So you can do a lot of क्या कंपैरिजन। और कंपैरिजन के लिए ज़रूरी होता है at least two groups should be there. दो ग्रुप्स का होना ज़रूरी है, जो मैं आपको पिछले लेक्चर में बात समझा के हटा हूँ। सो दो ग्रुप्स का होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब रिलेशनशिप के अंदर भी यही चीज़ होती है कि आपका चार पॉइंट आपने एजेंडा देखना होता है। या तो आप कनेक्शन चेक करते हैं दो चीज़ों का या दो से ज़्यादा चीज़ों का, या कोरिलेशन चेक करते हैं, या कॉजेशन चेक करते हैं, या आप प्रेडिक्शन देखते हैं। ठीक है, so these are four things, but we will see कि ये चार जो टर्म्स हैं उनमें से बेहतरीन जो है कोरिलेशन की हम देखेंगे, इसमें कनेक्शन देखेंगे और कोरिलेशन, इससे ज़्यादा नहीं हम आगे जाएंगे इस टेस्ट में। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप खाना ज़्यादा खाते हैं तो आपका वेट बढ़ता है कि नहीं बढ़ता, this is called relationship. Quantity one के बढ़ाने से क्या दूसरी बढ़ रही है, या फर्टिलाइज़र डालने से प्लांट का वेट बढ़ रहा है, या हमारे पास कोई ऐसी चीज़ जिसका हमने इम्पैक्ट चेक करना हो उसका रिलेशनशिप हम देखते हैं। आपको एक मैं मिसाल देता हूँ, क्या आप जितना पढ़ते हैं उतने ज़्यादा लाइक हो रहे हैं? ऑब्वियसली हो रहे हैं। क्या आप जितनी कोडिंग की प्रैक्टिस करते हैं आपको उतनी ज़्यादा कोडिंग आ रही है? ऑब्वियसली आ रही है। तो इसका मतलब है कि ज़्यादा practice is related with expertise in coding. ठीक है, वही बात, बात है यार जो हमारे बिलावल साहब करते हैं कि ज़्यादा बारिश होगा तो ज़्यादा पानी आएगा, कम बारिश होगी तो कम पानी आएगा। सिंपल वही चीज़ है कि आपके पास रिलेशनशिप यही बताता है कि एक चीज़ के बढ़ने से क्या दूसरी चीज़ बढ़ रही है कि कम हो रही है। ठीक है, दिस इज कॉल्ड रिलेशनशिप। और ऑब्वियसली हमें और भी चीज़ें इसमें देखनी है, but for now we will see, हम आगे चलते हैं।
फिर डेटा टाइप आपने ज़रूर देखनी है, ठीक है। चौथा स्टेप आपका, पहला स्टेप आपका था जी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा डेटा होमोजीनियस है कि नहीं है, तीसरा आपका स्टेप था कि आपका पर्पस क्या है, कंपैरिजन या रिलेशनशिप। अब चौथा क्या है, know your data type, data type कौन सी है। So know the type of data you are working with, कौन सी टाइप हो सकती है। अब आपको सारी की सारी डेटा टाइप्स मैंने पढ़ा दी हुई हैं, उसमें से हमने देखना क्या है कि कैटेगोरिकल डेटा टाइप है या आपके पास न्यूमेरिक डेटा टाइप है। कैटेगोरिकल को क्वालिटेटिव भी बोलते हैं या नॉन न्यूमेरिक भी बोलते हैं, और आपको मैंने अच्छे से पढ़ा दिया कैटेगोरिकल। न्यूमेरिकल के अंदर हमारे पास क्या होती है, क्वांटिटेटिव या न्यूमेरिकल भी इसे बोलते हैं, और मोस्ट रिप्रेजेंटेटिव इन नंबर्स होती है, ठीक है। सो दो टाइप आपको मेजर पता है, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव या कैटेगोरिकल वर्सेस न्यूमेरिकल। ये वही हैं जो हमने चार नहीं देखी थी, कैसे scales of nominal, ordinal, interval and ratio, उसी के अंदर ये जो डेटा टाइप थी वो हमने देखनी है। ओके, चार स्टेप हो गए हमारे। फिर पांचवा स्टेप है हमारा choosing a right statistical method. Categorical के लिए तो मैंने आपको बता दिया कि ट्रू और फॉल्स, येस और नो हो सकती है, और हमारे पास न्यूमेरिक के लिए एग्जाम्पल है अमाउंट कोई भी। पांचवा स्टेप जो है हमारा इंपॉर्टेंट स्टेप है which is called statistical test को चूज करना, और choose a statistical test from three main families. अब तीन मेन फैमिलीज हैं टेस्ट की, तीन मेन फैमिलीज हैं टेस्ट की। मैं आपको रिपीट करवा देता हूँ। सबसे पहले आपने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन चेक करनी है, फिर होमोजेनिटी चेक करनी है, फिर आपका पर्पस क्या है वो चेक करना है। पर्पस के बाद आपने आगे क्या चेक करना है, नंबर फोर, डेटा की टाइप। जब डेटा की टाइप पता चल गया then you will select a statistical test, और वो तीन फैमिलीज के अंदर से आपने सेलेक्ट करना है। वो फैमिलीज कौन कौन सी वो देखते हैं। पहली फैमिली है जी हमारे पास काई स्क्वायर्ड फैमिली, दूसरी है टी टेस्ट या अनोवा फैमिली, तीसरी है कोरिलेशन फैमिली जिसको हम रिलेशनशिप भी देखते हैं। अब तीनों फैमिलीज के अपने अपने मकासद हैं। काई स्क्वायर टेस्ट कंपैरिजन करता है लेकिन सिर्फ और सिर्फ कैटेगोरिकल डेटा का। अगर आपके पास कैटेगोरिकल डेटा को कंपेयर करना है then you will do a chi squared test, ठीक है। टी टेस्ट या अनोवा की फैमिली, ये ऐसी फैमिली है जिसके अंदर आप कंपैरिजन करते हैं कैटेगोरिकल एंड न्यूमेरिकल डेटा का, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपके पास एक कॉलम है मेल और फीमेल का, दूसरा है एज का, तो आप कैटेगोरिकल कॉलम को न्यूमेरिक कॉलम की बेस पे डिफरेंशिएट कर रहे होते हैं, ठीक है। सो टी टेस्ट और अनोवा आ गया। कोरिलेशन में सिर्फ न्यूमेरिकल वैल्यूज का आप कोरिलेशन चेक करते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि राइट साइड वाला सिर्फ न्यूमेरिक पे है, लेफ्ट साइड वाला सिर्फ कैटेगोरिकल पे है, और ये वाला कैटेगोरिकल और न्यूमेरिक दोनों पे है, ठीक है। तो तीनों फैमिली याद रहेंगी, chi square test, T test, ANOVA and correlation. यहां तक क्लियर हो गया, आगे चलते हैं।
अब काई स्क्वायर टेस्ट के अंदर कब यूज़ करना है कब नहीं यूज़ करना और इसकी टाइप्स कौन कौन सी, मैं बड़ा इसको इफेक्टिवली आपको समझाता हूँ। Chi square test of homogeneity होता है और फिर आपके पास chi square test of independence होता है। इन दोनों में से आपने एक यूज़ करना होता है, वो हम जब लगाएंगे इसको तब देखेंगे कब इसको यूज़ करना है और कौन कौन सी चीज़ें इसको इफेक्ट नहीं करती, ठीक है। आपका ये किसी भी नंबर ऑफ लेवल्स और ग्रुप्स पे ये चल सकता है, यानी कि ऑर्डिनल वेरिएबल, ऑर्डिनल कैटेगोरिकल है उस पर भी, नॉमिनल कैटेगोरिकल है उस पर भी। इट डजेंट मैटर कि आपका लेवल दो हैं, तीन है या चार है। मिसाल के तौर पे फर्स्ट सेकंड थर्ड में कंपैरिजन करना, मिसाल के तौर पे आपने ये कंपेयर करना कि फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास और थर्ड क्लास में कितना फ़र्क है ऑन टाइटैनिक डेटा, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। You must remember the purpose and data type, सही है। फिर अगली आती है हमारे पास जनाब टी टेस्ट एंड अनोवा। ये तब लगना है जब आपके पास कंपैरिजन करना है कैटेगोरिकल एंड न्यूमेरिक डाटा का, ठीक है। One sample T test, for example आपने अगर एक सैंपल टी टेस्ट करना जो मैंने पिछले लेक्चर में बताया, फिर आपके पास टू सैंपल टी टेस्ट है जहां पे unpaired T test and pair T test है। ये मैंने तीन टाइप्स आपको बता दी हैं जो ऊपर वाली हैं, ठीक है। वन सैंपल एंड टू सैंपल ये दोनों मैंने आपको बता दी हैं। अब अनोवा कब लगना है? जब दो से ज़्यादा सैंपल्स हों, ये तब लगेगा जब थ्री प्लस लेवल्स ऑफ ग्रुप्स हों, ठीक है। और इसमें वन वे अनोवा होता है जब एक ग्रुप को सिग्निफाई करना हो, टू वे अनोवा होता है, फिर रिपीटेड मेजर्स ऑफ अनोवा होता है, फिर आपके पास और भी किस्म की होती हैं अनोवा की। जब हम लगाएंगे हम तब इसे देखेंगे, but for now you just need to remember this name कि मल्टीपल कंपैरिजन ऑफ मीन्स तब लगेगा ये वाला जब आपके पास तीन से ज़्यादा वेरिएबल्स को कंपेयर करना है। समझ आ गई? दो करने हैं तो आपके पास ये, एक करना है तो ये, सही है। अब आपके पास इसके बाद तीसरा आता है कोरिलेशन वाला। इसमें दो किस्म की मेन टाइप है, ठीक है। पहला आपके पास है पियर्सन कोरिलेशन, इसको one independent and one dependent variable की बेस पे ये लगता है पियर्सन कोरिलेशन। दूसरा है रिग्रेशन। रिग्रेशन क्या होती है, we will see when we will actually implement this. ये हमें ये बताते हैं कि वैल्यू कितनी बढ़ रही है या कम हो रही है based on the R Pearson R correlation value. हम जब लगाएंगे आपको मैं तब समझा दूंगा, आप सिर्फ नाम याद कर लें। देन हमारे पास आता है जनाब अजम्पशंस अगर नहीं पूरी होती तो क्या करते हैं हम, क्या चेक कर रहे हैं अजम्पशंस अबाउट आवर डेटा, कि अगर हमारे डेटा की अजम्पशंस पूरी होती हैं तब ये वाले टेस्ट जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में यहाँ पिछले स्लाइड के अंदर यहाँ पे दिखाए हैं, ये तब अच्छे रिजल्ट देंगे। अगर आप इनकी वो पिछले चार स्टेप पूरे नहीं करते ना, जिसमें मैंने आपको बताया था कि नॉर्मल हो, होमोजेनाइज्ड हो डेटा, पर्पज़ आपको पता हो और एट द एंड आपकी डेटा की टाइप पता हो, अगर ये चार के चार पॉइंट्स आपके अजम्पशंस के पूरे नहीं होते, इसका मतलब ये है कि आपके रिजल्ट रिलायबल नहीं होंगे, आपके रिजल्ट वैलिड नहीं होंगे। तो रिलायबिलिटी और वैलिडिटी इन चार अजम्पशंस पे डिपेंड करती है। अब समझ आया आपको वो जो बार बार मैं बात करता था कि रिलायबिलिटी और वैलिडिटी क्या है, ये चार चीज़ों पे मुनहसर है फॉर रिजल्ट्स जो यहाँ से टेस्ट से आने हैं। अब होता क्या है कि अगर आपका डेटा नॉर्मल है, नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा को गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं, जो हमने पहले भी देखा है। And data should be homogeneous. ये दो हमने टेस्ट लगा के हमने देख लिया स्टार्ट में। अगर नहीं है तो क्या होगा, आपका डेटा रिलायबल रिजल्ट नहीं देगा। If you do not follow the assumptions and break the trust of these three test families, they will not be happy with you. ये मैंने क्यों लिखा है कि यार सीधी सी बात है, आपको जो उन्होंने शराइत रखी है आप उन पे पूरा नहीं उतरते, वो फिर कैसे आपसे खुश हो जाएंगे? सिंपल सी बात है ना। तो आपने क्या करना है, इन टेस्टों को खुश करना है विद अजम्पशन। ਨੱਚ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਣ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਯਾਰਾਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ डांस कर लिया कि यार ये मेरे से नाराज़ है चल मान जा। इधर वो काम नहीं चलना। You have to actually use, क्या करना है आपने, इनकी शराइत को पूरा करना है। या आप पार्टी नहीं दे सकते, या आप ट्रीट नहीं दे सकते इन टेस्ट को, कोई आ भाई तुझे बर्गर खिला दूंगा तो मेरे साथ आ और ये मुझे बता दे कि इसके रिजल्ट कैसे आना है। So you need to be very careful when you are employing these test. Okay, if assumptions are not met, ये भी तो हो सकता है कि अजम्पशन ही ना मेट हो, तो फिर हम क्या करेंगे? रुको ज़रा, सब्र करो, यहाँ पे हालात वाक़यात को देखते हुए हम आगे चल रहे हैं। कौन कौन सी अजम्पशन ना पूरी हो? पहली ये कि डेटा आपका नॉर्मल नहीं है, कोई मसला नहीं है। दूसरी ये कि डेटा होमोजीनियस नहीं है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपका डेटा नॉर्मलाइज नहीं है, then you have to normalize your data. ये आपकी असाइनमेंट थी कि आप डेटा को नॉर्मलाइज कैसे करते हैं। You will use the standardization method, आप डेटा को स्टैंडर्डाइज करेंगे, वो उससे नॉर्मल हो जाएगा। आप डेटा के ऊपर डिफरेंट किस्म की मिन मैक्स स्केलिंग के मेथड अपनाएंगे, उससे भी डेटा नॉर्मल हो जाएगा। लॉग ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, उससे भी हो जाएगा। अगर डेटा नॉर्मल नहीं होता तो मसला ही कोई नहीं है, आप पंगे ना लें, डेटा को छोड़ दें उसके हाल पे। Then you use alternate method, जिसको हम नॉन पैरामेट्रिक मेथड बोलते हैं। तब आप non parametric statistical method use करते हैं अगर डेटा नॉर्मल किसी भी तरीके से नहीं हो रहा। सो पहला काम आपका ये है कि आपने डेटा को नॉर्मलाइज करना है। मेथड्स बेबहा हैं, आप डिफरेंट किस्म की बुक्स भी पढ़ सकते हैं और मैं भी इंशाल्लाह आपको आने वाले दिनों के अंदर आर्टिकल्स की सूरत में बता दूंगा कौन कौन से मेथड्स हैं। अगर डेटा नॉर्मल नहीं होता, don't worry, you can use non parametric methods. और नॉन पैरामेट्रिक मेथड्स में कौन कौन से मेथड्स हैं, उसमें भी इनके अल्टरनेट मेथड है। जैसे यहाँ पे काई स्क्वायर्ड था, यहाँ पे भी काई स्क्वायर्ड है। इसका मतलब ये हुआ कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कैटेगोरिकल डेटा की तो हम चेक ही नहीं कर सकते ना, तो इस वजह से इस पर फर्क ही नहीं पड़ा, ये नॉर्मल हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि कैटेगोरिकल ओनली है, हमने सिर्फ ये देखना है कि रैंक क्या है, और इसमें भी काई स्क्वायर लगना है, इसमें भी काई स्क्वायर लगना है, तो ये तो चेंज नहीं होगा क्योंकि नॉर्मेलिटी तो इसमें मैटर ही नहीं करती। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन तब मैटर करती है जब न्यूमेरिकल डेटा आता है।
जैसे यहाँ पे न्यूमेरिकल डेटा का यूज़ है और यहाँ पे भी है, तो हमारे पास टी टेस्ट और अनोवा की बजाय हम ये वाले टेस्ट यूज़ करेंगे जिनका नाम है one sample Wilcoxon test, signed rank. ये होता है one sample Wilcoxon signed rank test. Two sample के लिए हम मैन विटनी यूज़ करेंगे और पेयर्ड के लिए विलकॉक्सन, और फिर एट द एंड अनोवा की बजाय हम क्रुक्शुल वॉलिस टेस्ट यूज़ करेंगे। तो ये तकरीबन हमारे पास इनके अल्टरनेट मेथड हैं, ठीक है। ये यूज़ कर लें वरना ये वाले करें। लेकिन लोगों को पता नहीं होता कि अजम्पशंस कोई चीज़ें हैं, वो हमेशा ये वाले यूज़ करते रहते हैं और वो अपनी अजम्पशंस को पूरा नहीं करते। इसी वजह से अक्सर औकात आपके रिलायबल रिजल्ट्स नहीं आते। अच्छा, कोरिलेशन में जाना है तो पियर्सन की बजाय आप कौन सा यूज़ कर लें, स्पीयरमैन्स कोरिलेशन या कैंडल्स टाउ रिग्रेशन टेस्ट। अब आप सोच रहे होंगे ये इतने इतने मुश्किल नाम है, कैसे याद करने हैं। मैं यहाँ पे साइड पे कर ले तो अपनी जो माउस कर्सर है आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, सिंपल। बिल्कुल ये टेस्ट हमने ईडीए के अंदर ही लगाने हैं और ईडीए के अंदर ही डेटा को एक्सप्लोर करने के लिए हम ये चीज़ों को यूज़ करेंगे। एक्सप्लोरेटरी data analysis जब तक आप statistics नहीं लगाते तब तक अच्छे तरीके से आप परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। अच्छा जी, फिर जनरलाइज्ड एंड सिंपल होता है और कुछ होते हैं more to come afterwards. For example मैंने यहाँ पे आपको कुछ टेस्ट बता दिए, लेकिन ये बहुत सिंपल और जनरलाइज्ड टेस्ट हैं जो मोस्टली यूज होते हैं। There are a lot of test जो इसके अलावा भी हैं। से फॉर एग्जाम्पल अनोवा जो है वो सिर्फ एक किस्म का नहीं है, अनोवा ही नहीं है, वन वे अनोवा ही नहीं है, टू वे अनोवा भी है, रिपीटेड मेजर ऑफ अनोवा भी है, एनकोवा भी है, मनोवा भी है, मेनकोवा भी है। So there are many types of ANOVA, ठीक है। याद रखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ। यही नहीं, इसके अलावा आपके कुछ और टेस्ट भी हैं। आप अपने डेटा की रिलायबिलिटी भी चेक कर सकते हैं डिफरेंट टेस्ट को लगा के। ये रहे वो टेस्ट। आप इंटररेटर रिलायबिलिटी टेस्ट भी चेक कर सकते हैं और आप वैलिडिटी टेस्ट भी चेक कर सकते हैं कि आपका डेटा वैलिड है कि नहीं। आप सैंपल साइज को कंप्यूट भी कर सकते हैं कि मेरा सैंपल साइज कितना होना चाहिए, वो जो एन की वैल्यू है वो कितनी हो, यानी कि मेरी पॉपुलेशन दस हज़ार है तो उसमें से मैं सैंपल साइज कितना लूँ, उसके लिए कॉकरेन्स क्यू टेस्ट और है, यमानीज टेस्ट है, and there are many other test, ठीक है। फ्लाइस कप्पा भी है, क्रिपनडॉफ भी है, फिर आपके पास एक और किस्म का भी टेस्ट है जिसको हम बोलते हैं कुंडर रिचर्डसन्स, रिचर्डसन फार्मूला twenty and twenty one, K R twenty and twenty one. लेकिन ये बहुत एडवांस लेवल की statistics में यूज़ होते हैं, you don't need to worry about these things. ये जो दो मैंने आपको स्लाइड्स दिखाई हैं अनोवा की और ये वाले टेस्ट की, don't worry about these two slides, सिर्फ आपको बताने के लिए। अब ये सारी की सारी समरी मैंने यहाँ पे रख दी है। अगर आपका डेटा नॉर्मल है तो आप नीचे आ जाते हैं पैरामेट्रिक टेस्ट पे, अगर नॉर्मल नहीं है तो उसको नॉर्मलाइज करके पैरामेट्रिक टेस्ट लगा लें। फिर नहीं हो रहा तो फिर आप नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट पे चले जाएं, ठीक है। अब दूसरी बात यह है कि अगर आपका डेटा नॉर्मल है आप आ जाएं पैरामेट्रिक टेस्ट पे और फिर कंपैरिजन है तो ये वाले टेस्ट लगा लें, कोरिलेशन है तो ये वाले लगा लें। तो ये एक समरी आपके पास मौजूद है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। फिर हमारे पास जो अगली चीज़ है नॉर्मेलिटी। अगर वो डेटा ही नहीं नॉर्मलाइज तो नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट भी मैंने यहाँ पे दे दिया, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें, सिंपल। चलो छोड़ो यार, ये लो पकड़ो, एक पूरी की पूरी गाइड आपके पास मौजूद है। आपने कौन सा टेस्ट कब लगाना है, क्यों लगाना है, कौन कौन सी जगह पे लगाना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, सिंपल। जितना मैंने आपको बताया वो सारे का सारा यहाँ पे मौजूद है। सो नाउ यू नो कि कौन सा टेस्ट कब लगना है and when do you need to use which kind of analysis. अब ये जो एक फॉर्मूला है ना कि कौन सा टेस्ट कब लगना है, ये अगर आपको समझ आ जाता है, आपका ईडीए अब ऐसा ईडीए होगा कि किसी ने ऐसा ईडीए नहीं किया होगा। लेकिन ये डिपेंड करता है आप अगर सच में ईडीए पे कमांड लेके आगे चलते हैं, क्योंकि अक्सर औकात लोग जो हैं ईडीए को बस इग्नोर करते हैं और उस पर काम नहीं करते, जिसकी वजह से ईडीए लोगों के बहुत क्लास के नहीं होते। ठीक है, सो ये हमारे पास सिंपल सा रूल है कि किस तरीके से आपने टेस्ट को चूज़ करना है। अब ये जो एक लेक्चर है ना, अगर आप मास्टर के स्टूडेंट हैं या पीएचडी के स्टूडेंट हैं या आप कोई रिसर्च कर रहे हैं या आपके पास किसी भी किस्म का डेटा है, आप उसको एनालाइज करने वाले हैं, आप एक्सप्लोरेटरी data analysis करने वाले हैं, अगर आप इन टेस्ट्स का यूज़ करते हैं ना, यू विल नो कि आपका ईडीए बाकी ईडीए से बहुत बेहतर है। रीज़न क्या है, आपको पता है आप स्टेटिस्टिकली दलाइल दे रहे हैं चीज़ों के, सिर्फ मुंह उठा के विजुअलाइजेशन के थ्रू नहीं कह रहे कि ये सच हो गया, ये झूठ हो गया, इतने लोग आ गए, इतने लोग जी पड़े, इतने लोगों को ये हो गया। You are actually giving them proofs, और जो साइंटिस्ट ने प्रूव किया हुआ है already with statistical analysis, stat हमें यही बताती है। अब स्टैट की डेफिनेशन पे वापस जाएं और वहां पे देखें, सिर्फ कलेक्टिंग द डेटा नहीं है, एनालाइजिंग द डेटा भी है और डेटा का कंपैरिजन भी है। फिर ये जो आपके पास रिजल्ट आ जाते हैं उनकी रिपोर्ट भी बनाएंगे। सो एट द एंड आपके पास कंपैरिजन और रिलेशनशिप का भी पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया। समझ आ गई बात की? ठीक है।